नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे माध्यमिक शिक्षकों के बारे में। Bihar में शिक्षकों की नियुक्ति का मामला पिछले कई दिनों से मीडिया की सुर्खियां बनता जा रहा है और Vidhan Sabha के शीतकालीन सत्र में भी इसको लेकर कई सवाल पूछे गए, लेकिन अब सरकार इसको लेकर एक बार फिर से विचार कर रही है। बता दें कि Bihar में चौरानवे हजार पदों पर शिक्षकों की भर्ती होना है। अब तक अड़तीस हजार शिक्षकों का चयन हो चुका है, लेकिन बीच में Panchayat चुनाव की वजह से नियोजन प्रक्रिया रोक दी गई थी। बता दें कि प्राथमिक शिक्षकों के लिए नियोजन की तारीख 14 दिसंबर से 22 दिसंबर निकाली गई है, लेकिन इसमें बदलाव की बात कही जा रही है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव संजय कुमार ने बताया कि 1200 नियोजन इकाइयां ऐसी है जहां काउंसलिंग नहीं हो पाई है। बता दें कि अब तक जो है अड़तीस हजार शिक्षकों का चयन काउंसलिंग से कर लिया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग से विभाग ने काउंसलिंग को जारी करने की अनुमति मांगी थी, पर आयोग ने अनुमति नहीं दी। लेकिन अब जो है चुनाव 12 दिसंबर को समाप्त हो गया है, तो उसके बाद से पाँच तक में, यानी कि एक से लेकर पाँच तक के बच्चों के लिए मुखिया अध्यक्ष बनेंगे। वहीं छः से लेकर आठ तक के Panchayat समिति के प्रमुख जो होंगे वो जो है उसके अध्यक्ष होंगे। नब्बे से लेकर बारहवीं तक के लिए जिला परिषद को जो है अध्यक्ष बनाया जाएगा। बता दें कि Panchayat के मुखिया का चुनाव तो सीधे तौर पर होता है, लेकिन Panchayat समिति सदस्य का जो चयन होगा, यानी कि Panchayat समिति सदस्य के जो अध्यक्ष होंगे वो जो है इसकी कमेटी के मेंबर होंगे। उसके बाद वही अगर हम बात करें जिला परिषद की, तो जिला परिषद के जो अध्यक्ष होंगे वो जो होंगे नौवीं से बारहवीं तक के लिए जो नियुक्ति की प्रक्रिया होगी उसके जो है वो मेंबर होंगे, उसके वो सदस्य होंगे। तो ऐसे में Panchayat चुनाव अभी हाल ही यानी कि पिछले दिनों ही समाप्त हुआ है, उसके बाद उसकी गिनती होनी है, उसके बाद जो है यह नियुक्ति की प्रक्रिया जो है उनकी प्रारंभ की जाएगी। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि जनवरी में इधर पंचायती राज विभाग ने Panchayat चुनाव समाप्त होने को लेकर कहा है कि पंचायती राज विभाग ने शिक्षा विभाग को बताया कि ये सारी कार्रवाई 31 दिसंबर तक पूरी कर ली जाएगी। ऐसे में अब यह तय हो गया है कि 31 दिसंबर के बाद ही नियोजन की प्रक्रिया शुरू हो पाएगी, क्योंकि Panchayat चुनाव के बाद ही कुछ हो सकता है। तो ऐसे में यह तय है कि अब 31 दिसंबर के बाद ही जो है बाकी बचे हुए सीटों पर शिक्षक नियोजन की कार्रवाई जो है वह आगे बढ़ सके। लेकिन Panchayat चुनाव की अगर हम बात करें तो इसमें जो सबसे बड़ा टेक्निकल जो फॉल्ट है शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर वह है Panchayat चुनाव, क्योंकि Panchayat चुनाव से जीते हुए प्रतिनिधि ही उसके नियुक्ति प्रक्रिया के मेंबर सदस्य होते हैं और जब तक उनकी नियुक्ति नहीं होगी तब तक जो है शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया की शुरुआत नहीं होगी। Bihar सरकार लगातार इसको लेकर आगे काम करती रही है। Vidhan Sabha में भी यह सवाल उठा और छात्र जो है वो लगातार आंदोलन पे आंदोलन कर रहे हैं। ऐसे में Vidhan Sabha में विपक्ष की तरफ से यह सवाल उठाया गया कि आखिर उनकी नियुक्ति की प्रक्रिया में क्यों देरी की जा रही है। अब जो है सरकार का यह कहना है कि Panchayat चुनाव के बाद जैसे ही समितियों का गठन कर दिया जाएगा, उसके बाद से हम नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर देंगे। तो अब बहुत कम दिन बचा है, क्योंकि अब इकतीस दिसंबर तक में, यानी कि कह लें कि पिछले दिनों ही दसवें, ग्यारहवें चरण का मतदान जो है वह समाप्त हो गया और यह Panchayat चुनाव का आखिरी चयन था। उसके बाद शपथ पत्र किया जाएगा और उसके ठीक बाद जो है एक तरह से कह लें कि Panchayat समिति के जो अध्यक्ष होंगे उनकी नियुक्ति होगी और जिला परिषद के जो अध्यक्ष होंगे उनकी नियुक्ति हो जाएगी और उसके बाद यह तय हो जाएगा कि अब जो है काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी जाए। तो अब बहुत जल्द, यानी कि अब कह लें कि Bihar शिक्षकों के बहुत कम समय बचा है जब उनकी नियुक्ति की प्रक्रिया जो है अब शुरू हो जाएगी। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।